हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे National Institute of Technology Tiruchirappalli की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और यहाँ पर फ्रेंड्स फर्दर जो भी डिटेल्स आपको चाहिए इस वैकेंसी से रिलेटेड उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे फ्रेंड्स आपको आने वाली जो भी अपडेट्स हैं वो सबसे पहले मिल सकें। बात करते हैं फ्रेंड्स इस वैकेंसी के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये आपकी non teaching post group B one C recruitment 2020 के लिए इनवाइट की गई है। अब यहाँ पर आपको इनवाइट की गई है चार नोटिफिकेशन। तो यहाँ पर फ्रेंड्स 2, 3, 4 एंड 5 जो आपकी एडवर्टाइजमेंट है junior assistant, senior assistant and stenographer post के लिए आपको लिंक मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको वैकेंसीज की लिस्ट दी गई है, आप यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी यहाँ पर चेक कर सकते हैं, आपको पे लेवल आपको देखने को मिल जाता है। 16/12 से 18 जनवरी 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आपको डिटेल चेक करनी है पोस्ट वाइज तो आपको नीचे आना होगा नोटिफिकेशन में, जहां पर आपको इसकी क्वालिफिकेशन मिलेगी 10+2 पास आउट, 35 वर्ड पर मिनट आपका यहां पर टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। और ये जो क्राइटेरिया है ये जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए रहेगा। एज लिमिट 27 साल यहां पर रखी गई है। इसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको यहां पर मिलेगा जो नेक्स्ट पोस्ट है जो कि है सीनियर असिस्टेंट। तो सेम आपका यहां पर भी क्राइटेरिया रहेगा, एज लिमिट यहां पर 33 साल की रहेगी। तो ये फ्रेंड्स दोनों ही आपको यहां पर जो इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस है वो देखने को मिल जाती हैं। स्टेनोग्राफर में एज लिमिट 27 साल रहेगी और यहाँ पर 10+2 और साथ में 80 वर्ड पर, पर मिनट की जो स्टेनोग्राफी है उसकी स्पीड आपके पास शॉर्ट हैंड की स्पीड होनी चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एक आपकी यहाँ पर रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन हो गई। अब इसके बाद सुपरिटेंडेंट की बात करें तो यहाँ पर फ्रेंड्स टोटल 7 पोस्ट आपकी रहेंगी और नीचे आने पर ही आपको डिटेल्स मिलेंगी, जहां पर आपसे मांगा गया है फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री या फिर मास्टर डिग्री 50% मार्क्स के साथ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स किसी भी डिसिप्लिन में आप बैचलर डिग्री है या फिर आपके पास मास्टर डिग्री है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स तीसरी जो पोस्ट है वो है आपके technician and senior technician post के लिए। तो यहाँ पर जो ये वैकेंसी है टेक्नीशियन की 14 पोस्ट रहेगी, सीनियर टेक्नीशियन के लिए 8 पोस्ट आपकी यहाँ पर रखी गई है। अप्लाई की जो डेट है वो आपकी सेम रहने वाली है। इसके बाद सेम आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप क्वालिफिकेशन चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट आपको 3-4 पॉइंट दिए गए हैं, जैसे 10+2 साइंस में है आपके पास 60% मार्क्स के साथ, या फिर 10+2 है आपके पास 50% मार्क्स के साथ पर आईटीआई है 1 साल की ड्यूरेशन का, या फिर 10वीं क्लास पास आउट है 60% मार्क्स के साथ, आईटीआई है आपके पास 2 साल की ड्यूरेशन का, या फिर डिप्लोमा है आपके पास इंजीनियरिंग में 3 साल की ड्यूरेशन का, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं।
ऐसे ही फ्रेंड्स सीनियर टेक्नीशियन के लिए भी यहाँ पर सेम क्राइटेरिया रहेगा, बस एक एक्स्ट्रा भर जाता है बैचलर डिग्री का। अगर आपके पास बैचलर डिग्री है आपके पास तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। इसके बाद लास्ट आपकी जो नोटिफिकेशन है वो आपके टेक्निकल असिस्टेंट के लिए है, जूनियर इंजीनियर के लिए है, एससीएस असिस्टेंट के लिए है, जिसमें टोटल आपकी यहाँ पर 26 पोस्ट रहेंगी। अब इसके लिए भी फ्रेंड्स आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद जैसे यहाँ पर आपसे कहा गया है टेक्निकल असिस्टेंट के लिए तो first class B B Tech M C A की डिग्री या फिर डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग या फिर बैचलर डिग्री इन साइंस या फिर मास्टर डिग्री इन साइंस आपके पास से होना जरूरी है इस वैकेंसी के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट पोस्ट आपकी यहाँ पर है जो कि है आपके जूनियर इंजीनियर या एससीएस असिस्टेंट के लिए। तो जूनियर इंजीनियर के लिए बी बी टेक आपके पास या डिप्लोमा सिविल या इलेक्ट्रिकल में हो, या फिर एससीएस असिस्टेंट के लिए बैचलर डिग्री फिजिकल एजुकेशन में हो, या फिर आपके पास बैचलर डिग्री है आर्ट्स कॉमर्स में और साथ में आपके पास लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस की बैचलर डिग्री है, तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे आने से पहले भी कई आपके जो पेज दिए गए हैं उसमें भी आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं और यहाँ पर आपको डिटेल इनकी जो आपके डिसिप्लिन है उनकी जानकारी देखने को मिल जाती है। तो आप यहाँ पर आकर अपनी जो आपकी डिसिप्लिन है उसकी जानकारी चेक कर सकते हैं। लिंक अभी फ्रेंड्स इसका एक्टिवेट नहीं हुआ है, ये शाम को छह बजे आपका जो लिंक है वो एक्टिवेट होगा अप्लाई करने का, और आप इस रजिस्टर वाले टैब पर क्लिक करके यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी डिटेल थी आपके एनआईटी से रिलेटेड वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। डिस्क्रिप्शन में जाएंगे वहाँ पर आपको डिटेल डिटेल मिल जाएगी, वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.